नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और इस बार मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर्स लेके आपके सामने उपस्थित हुआ हूं लघु पाराशरी के। लघु पाराशरी में आप जानते हैं कि 40 से अधिक श्लोक हैं, 40 के करीब श्लोक हैं, और इन श्लोकों का अर्थ अगर आपने समझ लिया तो समझिए कि आप astrology कंप्लीट समझ जाएंगे। बृहत पाराशर होरा शास्त्र का निचोड़ है लघु पाराशरी, उन्हीं का निचोड़ बोला गया है। और उस शास्त्र को समझने के लिए बहुत जरूरी है कि आप लघु पाराशरी को समझ जाएं। लघु पाराशरी में हर चीज तरह की चीज दी हुई है, कैसे दशा देखते हैं, क्या मतलब होता है, कैसे देखते हैं कौन सा योग कारक ग्रह है, कौन सा ग्रह आपके लिए अच्छा नहीं है, एवरीथिंग, जो भी चीज आप समझ सकते हैं वो सारी चीजें उसके अंदर अवेलेबल है। तो श्लोक 1 से 4 के बारे में तो बिल्कुल इंट्रोडक्शन दिया गया है, बताया गया है कि इसका नाम लघु पाराशरी है, आप पाराशर होरा शास्त्र का है। श्लोक 5 से उन्होंने कुछ चीजें बतानी स्टार्ट की हैं, तो मैं आपको श्लोक 5 से इसके अंदर बताऊंगा कि क्या क्या उन्होंने इसके अंदर बताना स्टार्ट किया है। तो श्लोक 5 जो है उनका, वो शनि, बृहस्पति और मंगल की स्पेशल दृष्टि के बारे में कहता है, उनको जो दृष्टि प्रदान की गई है उसके बारे में कहता है। कहते हैं पश्यन्ति सप्तम सर्वे शनि जीव कुजा पुनः विशेषतश्च त्रिदश त्रिकोणे चतुरष्टमान। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब है, एक सेकंड होल्ड कीजिएगा, कि ज्योतिष में दो तरह की दृष्टियां होती हैं। अब उसमें क्या बताया गया, कैसी दृष्टि होती है? देखिए, दृष्टि क्या होती है कि एक दृष्टि होती है आधी दृष्टि, एक होती है 3/4 यानी कि थ्री थ्री फोर दृष्टि, और एक होती है फुल दृष्टि जिसको कंप्लीट दृष्टि बोलते हैं। तो वो पाराशरी सिस्टम में बताया गया है कि एक चौथाई दृष्टि हर ग्रह अपने से तीसरे भाव में बैठे और 10वें भाव में बैठे ग्रह को देखता है, लेकिन उसका इन्फ्लुएंस केवल 25% होता है। वो आपकी 1/4 दृष्टि कहलाती है। अभी तक तो हम ये सोचते थे कि भाई बुध है, शुक्र है, या आपका सूर्य है, चंद्रमा है, इनकी एक ही दृष्टि होती है। लेकिन बुध शुक्र भी तीसरे और 10वें भाव को देखते हैं 1/4 दृष्टि से, एक चौथाई दृष्टि से। उनका इन्फ्लुएंस सिर्फ 25% होता है। आधी दृष्टि से देखते हैं वो पांचवें और नौवें भाव को, वहां पे जो इन्फ्लुएंस होता है उनका 50% होता है। और 3/4 एस्पेक्ट देखते हैं वो चौथे और आठवें भाव, वहां उनका इन्फ्लुएंस 75% होता है। और फुल एस्पेक्ट जो होती है वो सेवंथ हाउस में होती है, ये हम जानते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि बुध और शुक्र जैसे ग्रह जिनको सिर्फ एक ही दृष्टि प्राप्त है, वो भी तीन स्पेशल दृष्टि उनके लिए भी है, एक चौथाई दृष्टि, आधी दृष्टि और तीन चौथाई दृष्टि। एक चौथाई दृष्टि से तीसरे और दसवें भाव को, हाफ एस्पेक्ट से पांचवें और नौवें भाव को, और तीन बटे चार दृष्टि से चौथे और आठवें भाव को ये देखते हैं और सम कंप्लीट दृष्टि होती है सेवन। लेकिन इन दृष्टियों का इस्तेमाल हम इतना नहीं करते प्रेडिक्शन के अंदर, क्योंकि काफी तारतम्य बैठाना पड़ता है। तो हम वही दृष्टि लेते हैं जिन दृष्टियों के बारे में पाराशर, बृहद पाराशर होरा शास्त्र में जिक्र किया गया है। इनके बारे में तो जिक्र किया ही गया है। उसके अलावा जो दृष्टि हम लोग नॉर्मली जानते हैं कि बुध शुक्र की सातवीं दृष्टि होती है, सूर्य चंद्रमा की सातवीं दृष्टि होती है, मंगल की तीसरी, मंगल की चौथी, आठवीं और सातवीं दृष्टि होती है, शनि की तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि होती है, गुरु की पांचवी, सातवीं और नवीं दृष्टि होती है। तो हम वही लेके चलते हैं। तो इसमें यह कहा गया है कि जितने भी प्लैनेट्स हैं, ये श्लोक है, इस श्लोक में यह बोला गया है कि all the planets aspect the seventh house from its natal position. जहां पर वो स्थित है वहां से सातवें भाव को देखते हैं। लेकिन शनि के लिए, मंगल के लिए और बृहस्पति के लिए स्पेशल रूल है। क्या स्पेशल रूल है? वो स्पेशल रूल ये है कि शनि जहां बैठा है चार्ट में, वहां से वो तीसरे भाव और दसवें भाव को भी देखता है। बृहस्पति जहां बैठा है वहां से वो अपने से पांचवें भाव और नौवें भाव को भी देखता है। मंगल जहां बैठा है वो वहां से चौथे और आठवें भाव को भी देखता है। मतलब इन तीन ग्रहों को स्पेशल दृष्टियां प्राप्त है और ये दृष्टि फुल दृष्टि होती है, वन फोर टू या वन थ्री फोर दृष्टि नहीं होती है, ये फुल दृष्टि होती है। तो फुल दृष्टि केवल जो होती है उसमें सूर्य को सेवंथ दृष्टि, चंद्रमा को सातवीं दृष्टि, मंगल को चौथी, सातवीं और आठवीं दृष्टि, बुध को सातवीं दृष्टि, बृहस्पति को पांचवी, सातवीं और नवीं दृष्टि, शुक्र को सातवीं दृष्टि और शनि को तीसरी, सातवीं और दसवीं दृष्टि प्राप्त है। राहु केतु की दृष्टि के बारे में इसमें नहीं कहा गया है। अब एग्जाम्पल दिखाते हैं आपको इसके अंदर, तो उससे आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा, उससे आपको प्रॉब्लम नहीं हो। तो हम आपसे शनि की बात कर रहे थे। जैसे शनि है, शनि इस कुंडली में कौन से भाव में है? लगन में बैठा हुआ है। तो इसकी तीसरी दृष्टि कहाँ होगी? एक, दो, तीन, तीसरे भाव पे होगी। सातवीं दृष्टि कहाँ होगी? तीन, चार, पांच, छह, सात, यानी सातवें भाव पे सातवीं दृष्टि होगी। और सात, आठ, नौ और दस, यानी दसवें भाव पे दसवीं दृष्टि होगी। ये जो हॉरोस्कोप बना हुआ है, कुंडली है, ये किशोर कुमार साहब की है, जो बहुत ही फेमस गायक रहे हैं, गायक थे, और गायक उनसे मतलब अच्छा गायक मिलना आज भी बहुत मुश्किल होता है।
तो इसमें शनि जो है वो लगन में प्लेस्ड है और सैटर्न उसकी जो फुल एस्पेक्ट है वो सातवें भाव पे, तीसरे भाव पे और दसवें भाव पे गई हुई। तो ये हम शनि की दृष्टि के बारे में समझते हैं। इसके अलावा अगर आप मंगल देखें, मंगल इस कुंडली में कहाँ है या शुक्र बृहस्पति, बृहस्पति इस कुंडली में कहाँ है? बृहस्पति आपका इस कुंडली में छठे भाव में है। बृहस्पति को भी तीन दृष्टि प्राप्त है, पांचवी, सातवीं और नवीं। तो बृहस्पति यहां से कहां कहां देखता है? एक, दो, तीन, चार, पांच। पांचवी दृष्टि से दसवें भाव को, छह, सात, आठ, सात यहां आ गया, सात यहां आ गया, तो सातवीं दृष्टि से बारहवें भाव को और आठ और नौ यानी नौवीं दृष्टि से दूसरे भाव को देखता है बृहस्पति। तो इस तरह से हम दृष्टि देखते हैं। तो दृष्टि वहां देखते हैं जहां ग्रह बैठा होता है, उससे कौन से भाव में दृष्टि डालता है। तो यही हमने देखा कि सबकी दृष्टि सातवीं कंप्लीट होती है, लेकिन तीन ग्रहों को मंगल, शनि और गुरु को कुछ स्पेशल दृष्टि दी गई है। बृहस्पति को पांचवी, सात, पांचवी और नौवीं एक्स्ट्रा दी गई है, मंगल को चौथी और आठवीं एक्स्ट्रा दी गई है और शनि को तीसरी और दसवीं एक्स्ट्रा दी गई है, जो कि फुल दृष्टि कहलाती है। तो ये हमारा इस दृष्टि के बारे में हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारी फुल एस्पेक्ट्स हैं वो इस तरीके से हैं। सूर्य को सातवीं, चंद्रमा को सातवीं, मंगल को चार सात आठ, बुध को सात, बृहस्पति को पांच सात नौ, वीनस को सात और सैटर्न को तीन सात दस, ये दृष्टियां प्राप्त है। ये श्लोक पांचवें का चल रहा है जो मैं आपको बता दूं। और ऋषि पाराशर ने राहु केतु की दृष्टि के बारे में कुछ नहीं कहा है, तो इसलिए इस टेस्ट टेक्स्ट के अंदर तो उसको हम अभी नहीं ले रहे। लेकिन एक क्यूरियोसिटी आदमी के मन में आती है। अब वो क्यूरियोसिटी क्या आती है कि भैया ये शनि, बृहस्पति और मंगल को अलग अलग दृष्टि क्यों प्रदान की है, स्पेशल दृष्टियां क्यों प्रदान की है? शनि को तीसरी या दसवीं, मंगल को चौथी आठवीं और गुरु को पांचवी और नौवीं, ये दृष्टियां एक्स्ट्रा क्यों प्राप्त है? ये मन में आना संभव है। तो इसके लिए हम लोग समझते हैं दो कारण इसके लिए दिए गए हैं। एक तो एस्ट्रोनॉमिकल व्यू है, मतलब ग्रहों का है जो भूगोल के हिसाब से आता है। वो कहता है कि जितने भी ये प्लेनेट हैं, सैटर्न है, जुपिटर है और मार्स है, ये एक्सटर्नल प्लैनेट्स हैं। हम जानते हैं कि हमारे दो तरह के प्लैनेट्स होते हैं, एक्सटर्नल प्लैनेट्स, इंटरनल प्लैनेट्स, बाह्य ग्रह और आंतरिक ग्रह। मंगल, शनि जो पृथ्वी से अलग है, सूर्य के बाद बुध शुक्र आ जाते हैं, फिर पृथ्वी आती है, फिर मंगल, फिर बृहस्पति या फिर शनि, इस तरह चलते हैं। तो मंगल, बृहस्पति और शनि तीनों जो है ये बाहरी ग्रह होते हैं, एक्सटर्नल प्लैनेट्स होते हैं। उनको ज्यादा डिस्टेंस कवर करनी होती है एक चक्कर लगाने में सूर्य के चारों ओर, क्योंकि सारे ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। क्योंकि ये ग्रह बाहर है, इनका ऑर्बिट बहुत बड़ा है, तो इनको सूर्य का एक चक्कर लगाने में काफी समय लगता है और इनकी जो स्पीड होती है वो पृथ्वी के मुकाबले कम होती है। पृथ्वी सूर्य का एक चक्कर तीन सौ पैंसठ दिनों में लगा लेती है, तो पृथ्वी से इनकी स्पीड काफी कम होती है। इसलिए कुछ स्पेशल एंगुलर पोजीशंस की वजह से ये ग्रह एक दूसरे को देखते हैं तो वो विशेष दृष्टियां इनको प्राप्त है। इसका एक व्यू शास्त्रीय व्यू भी है कि क्यों उनको दृष्टि प्राप्त है। कहा गया है कि शनि जो होता है वो भर्त्य होता है, सेवक होता है, जिसकी वजह से उसको एफर्ट्स चाहिए और एक्शन करना, एक्शन लेना जरूरी होता है, इसलिए उसको तीसरी और दसवीं दृष्टि प्राप्त है। जुपिटर को, बृहस्पति को देवताओं का गुरु कहा गया है, गुरु बोलते हैं, इसलिए उनके अंडर में आती है एजुकेशन, पांचवां भाव, और उनके अंडर में आता है धर्म की रक्षा, नवा भाव। तो पांचवी और सातवीं नवी दृष्टि होगी, सातवीं दृष्टि तो सभी की है। मंगल को सेनापति कहा गया है, कमांडर इन चीफ कहा गया है। जितने भी ग्रह हैं उनके राजा सिस्टम बने हुए हैं, तो उसमें राज्य सिस्टम के अंदर उनको मंगल को सेनापति बोला जाता है। इसलिए कहा गया है कि राज्य का काम, जनता के सुख का काम, जो चौथा भाव है, उसका देखना इसका जरूरी है, और राज्य की रक्षा देखनी जरूरी है, जो दसवां भाव, इस आठवां भाव जो आयु प्रदान करता है लोगों को, तो वो सुरक्षा अगर ये देंगे जनता को, जनता चौथा भाव है तो उनकी आयु बनी रहेगी, तो आठवां भाव है। तो इसलिए चौथा और आठवें भाव की स्पेशल दृष्टि मंगल को दी गई है। ये शास्त्रीय व्यू। तो आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा। प्रथम पांचवा श्लोक, नेक्स्ट वीडियो में हम छठा श्लोक के बारे में पढ़ेंगे। लघु पाराशरी के श्लोक धीरे धीरे इस तरह से पढ़ते जाएंगे तो आपको धीरे धीरे श्लोक पढ़ने में जो आनंद आएगा उसका वर्णन नहीं किया जा सकता यहाँ, और बहुत नई नई चीजें सीखने को आपको मिलेंगी। तो इसी के अनुसार मैं आप ये वीडियो समाप्त करता हूँ। आपको अच्छा लगे तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज की, एडवांस astrology की, अष्टक वर्क की, टेरो कार्ड की। जो जिस भी क्लास में इंटरेस्टेड हो वो दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।